Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Oswaal का NCERT workbook class 4 hindi का chapter 11 padhakku ki sujh। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। और अगर आपके पास Oswaal का NCERT workbook नहीं है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप वहां जाके इसे खरीद सकते हैं। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। chapter 11 है padhakku ki sujh। तो पहले हम थोड़ा पाठ के विषय में जान लेते हैं, ठीक है। तो पाठ में एक तर्कशास्त्र का पढ़ाकू व्यक्ति कोल्हू चलाने वाले बैल के बारे में कुछ ऐसी बातें बैल के मालिक से कहता है जिसे सुनकर मालिक को हंसी आ जाती है और वह उसे समझाता है कि मेरा बैल आपकी तरह तर्कशास्त्र नहीं पढ़ता है, इसलिए सब ठीक है, आप परेशान ना हो, ठीक है। इसके बाद है कठिन शब्द और उसके अर्थ। पढ़क्कू यानी कि पढ़ने वाला, कोल्हू तेल निकालने का उपकरण, ढब यानी कि तरीका, गजब कमाल, मंतिक यानी तर्कशास्त्र, तनिक बहुत कम, भेद, राज, छल, धोखा, ठीक है। इसके बाद है अभ्यास कार्य 28, कविता में कहानी। padhakku ki sujh कविता में एक कहानी कही गई है, इस कहानी को तुम अपने शब्दों में लिखो, ठीक है। तो एक दिन पढ़क्कू समझ नहीं पाया कि कोल्हू का बैल बिना चलाए कैसे घूमता है। उनको लगा मालिक ने बैलों को कोई तरीका सिखा रखा है। एक दिन उसने मालिक से पूछा कि तुम कैसे जान लेते हो कि तुम्हारा बैल घूम रहा है? मालिक ने कहा, उनके गर्दन में बंधी घंटी की आवाज़ से। इस पर तर्कशास्त्री पढ़क्कू ने कहा, कभी बैल अड़ गया तो तुम्हें उस दिन तेल नहीं मिलेगा। पढ़क्कू की बात सुनकर मालिक हंसा और बोला, तर्कशास्त्री पढ़क्कू बैलों को युक्तियों की बातें नहीं आती क्योंकि उसने तर्कशास्त्र नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो ये है आपका कहानी। जैसे कि अगर आ, कविता में इस तरह से कहानी कहा गया है तो इसे आपको शॉर्ट में अपने शब्दों में लिखना है, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। या फिर एग्ज़ाम में भी आ सकता है कि padhakku ki sujh कविता में कहानी कही गई है, इस कहानी को तुम अपने शब्दों में लिखो, ठीक है। तो आप इस तरह से शॉर्ट में लिख सकते हैं। कवि की कविताएं। तीसरी कक्षा में तुमने रामधारी सिंह दिनकर की कविता मिर्च का मज़ा पढ़ी थी। अब तुमने उन्हीं की कविता padhakku ki sujh पढ़ी। दोनों में से कौन सी कविता पढ़कर तुम्हें ज़्यादा मज़ा आया? चाहो तो तीसरी कक्षा की किताब फिर से देख सकते हो। तो मुझे काबुली वाला की सूझ कविता पढ़कर ज़्यादा मज़ा आया। तुम्हें काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा या पढ़क्कू, या कोई भी अच्छा नहीं लगा? तो मुझे काबुली वाला ज़्यादा अच्छा लगा, ठीक है। आपको कौन सा अच्छा लगा तो आप अपने अनुसार लिखेंगे। अपने साथियों के साथ मिलकर एक एक कविता ढूंढो, कविताएं इकट्ठा करके कविता की एक किताब बनाओ, ठीक है। तो ये आपको खुद करना पड़ेगा।
अपने साथियों के साथ मिलकर आप एक एक करके कविता ढूंढिए, बहुत सारी कविताएं हैं और उससे आप इकट्ठा करके एक किताब बनाइए उसका, ठीक है। पढ़क्कू, पढ़क्कू का नाम पढ़क्कू क्यों पड़ा होगा? क्योंकि वह दिन रात पढ़ता रहता होगा, इसलिए उसका नाम पढ़क्कू पड़ा होगा। तुम कौन सा काम खूब मन से करना चाहते हो, उसके आधार पर अपने लिए अपने लिए भी पढ़क्कू जैसा कोई शब्द सोचो। तो मैं चित्र बनाने का काम खूब मन से करना चाहता हूँ या फिर गाना गाने का काम खूब मन से करना चाहता हूँ, इसके लिए मैं चित्रकार कहलाना पसंद करूँगा, ठीक है। अगर गाना गाने का काम बहुत अच्छे से आप जानते हैं, करना चाहते हैं, तो आप गायक कहलाना पसंद करेंगे या गायिका, ठीक है। इसके बाद है अभ्यास कार्य उनतीस, अपना तरीका। हाँ जब बचती नहीं, हाँ जब बचती नहीं दौड़ कर तनिक पूँछ धरता हूँ। पूँछ धरता हूँ का मतलब है पूँछ पकड़ लेता हूँ। नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो, ठीक है। तो मगर बूंद भर तेल सांझ तक भी क्या तुम पाओगे? तो मगर शाम तक भी बूंद भर तेल तुम नहीं पा सकोगे। बैल हमारा नहीं अभी तक मंथिक पढ़ पाया है। हमारे बैल ने अभी तक तर्कशास्त्र नहीं पढ़ा। सीखा बैल को रखा इसने निश्चय को निश्चय कोई ढब है, इसने बैल को जरूर कोई तरीका सिखा रखा है। जहाँ ना कोई बात वहाँ भी नई बात गढ़ते थे। जहाँ कोई बात नहीं होती थी वहाँ भी नई बात बनाने लगते थे। मेहनत के मुहावरे, ठीक है। कोल्हू का बैल ऐसे व्यक्ति को कहते हैं जो कड़ी मेहनत करता है या जिससे कड़ी मेहनत करवाई जाती है। मेहनत और कोशिश से जुड़े कुछ और मुहावरे नीचे लिखे हैं, इनका वाक्यों में प्रयोग करो, ठीक है। तो जैसे है कि दिन रात एक करना, तो नीतू ने डॉक्टर की परीक्षा पास करने के लिए दिन रात एक कर दिया, ठीक है। पसीना बहाना, तो पैसे कमाने के लिए पसीना बहाना पड़ता है। एड़ी चोटी का जोर लगाना, मैच जीतने के लिए भारतीय टीम ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, ठीक है। गढ़ना, पढ़क्कू नई नई बातें गढ़ते थे। बताओ ये लोग क्या गढ़ते हैं? तो सुनार क्या गढ़ता है? गहना, लुहार लोहे की चीज़ें, ठठेरा बर्तन, कवि कविता, कुम्हार मिट्टी के बर्तन, लेखक कहानी गढ़ता है, ठीक है। अर्थ खोजो, नीचे दिए गए शब्दों के अर्थ अक्षर जाल में खोजो, ठीक है। तो ढब, भेद, गजब, मंथिक, छल, ठीक है। अब इसका आपको इसमें खोजना है। तो तर्क, तर्कशास्त्र, राज, तरीका, कमाल, धोखा। तो देखिए ढब का क्या होता है, ढब का मतलब हुआ तरीका, भेद का राज, छल का धोखा, गजब का कमाल, मंथिक का तर्कशास्त्र, ठीक है। तो इस तरह से इसे बना लेंगे। आपका Workbook कंप्लीट हो चुका है। कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.